तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बात को हम लोग सबसे पहले best in the world CM Punk से। तो भाई सीएम पंक को Bash In Berlin के अंदर मिली है विक्ट्री, मैकेंटायर को हरा चुके हैं सीएम पंक। अब ऐसे में सीएम पंक को ये विक्ट्री क्यों मिली, इसके पीछे का रीजन क्या है, इसके ऊपर कमेंट करते हैं डेव मेल्जर। हालांकि ये कोई टॉपिक ही नहीं बनता वैसे तो, लेकिन फिर भी इन्होंने बोला है भाई, तो मैं आपको बता देता हूँ because इसके पीछे शायद एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, वो मैं आपको बताता हूँ। इनका कहना है कि सीएम पंक इसीलिए जीते हैं Bash In Berlin में because WWE को रियलाइज हुआ कि पिछले साल सर्वाइवर सीरीज में वापस आने के बाद सीएम पंक की प्रेजेंटेशन ऐसी कोई बहुत मैसिव नहीं रही है इन रिंग एक्शन के मामले में। उनको एक विक्ट्री की सख्त नीड थी ताकि वो सॉलिडिफाई कर पाए खुद को वापस से as a major threat, as a major superstar. तो डब्ल्यू डब्ल्यू को लगा कि इतना मैसिव मैच है, इतना ब्रूटल मैच है, इस मैच के अंदर सीएम पंक को विक्ट्री देंगे तो वो स्टेटस वापस से सीएम पंक रिक्लेम कर पाएंगे एंड वापस से सीधा टॉप पे पहुंच जाएंगे। हालांकि वो वैसे भी टॉप पे थे, लेकिन ये बिल्कुल सही बात है भाई कि इन रिंग एक्शन में उनको खुद को और डिफाइन करना था इस रिटर्न के बाद में। तो अब वो कर चुके हैं Bash In Berlin के टफ कॉम्पिटिशन के बाद में। हालांकि रीजन अगेन नीडेड नहीं है यहाँ पे, हमें मालूम है तीसरा मैच होना है, तो भाई दूसरा मैच अगर पंक नहीं जीतते हैं तो फिर ऑलरेडी एक तरीके से सीरीज जीत जाते हैं ड्रू मैकेंटायर, तो फिर कोई सेंस नहीं बनता तीसरे मैच का। तो अगर तीसरे मैच की तरफ आगे बढ़ना था तो पंक को यहाँ पे जीताना था, लेकिन सिर्फ इकलौता यही रीजन नहीं था, एक और रीजन ये भी था कि सीएम पंक को थोड़ा खुद को सॉलिडिफाई भी करना था कि हाँ भाई मैं भी एक मेजर थ्रेट हूँ, मैं भी हूँ जो ऐसे बड़े मैचेस में कम्पीट करके मैचेस को जीत सकता हूँ। तो अब वो मोमेंटम मेंटेन कर सकते हैं सीएम पंक। देखना होगा कि बैड ब्लड में कौन जीतता है, because वो होने वाला है सबसे अनप्रेडिक्टेबल मैच। एक तो काफ़ी हार्ड भी होगा वो, एक तो hell in a cell match bad blood के अंदर पंक मैकेंटायर दोनों काफ़ी पर्सनल फ्यूड बना चुके हैं अपनी, तो देखना होगा कौन जीतता है। मुझे लगता है पंक ही जीतेंगे, बाकी फिर भी मैं श्योर नहीं हूँ। आपको क्या लगता है, आप अपनी पिक कमेंट करके बता सकते हो जरूर से, अपनी प्रेडिक्शंस आप लोग लिख के बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Joe Tessitore को लेकर। तो भाई Joe Tessitore आज मंडे नाइट रॉ के अंदर फाइनली हमें देखने को मिले कमेंट्री टेबल पे। मेरे अकॉर्डिंग उनकी प्रेजेंटेशन अच्छी थी, लेकिन अपनी साइड से उन्होंने कैसा दिया कैसा नहीं वो आप लिख के बता सकते हो। बाकी बहुत ही मिक्स्ड रिएक्शंस निकल के सामने आए हैं। मैंने देखा कि काफ़ी सारे लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं, काफ़ी सारे लोग कह रहे हैं कि भाई सूट नहीं कर रहा, कुछ लोग कह रहे हैं कि रोबोटिक साउंड कर रहा, कुछ लोग कह रहे हैं कि ये रिलैक्स होकर नहीं बात कर रहा है, तो कुछ लोग एक्चुअली में अप्रिसिएट भी कर रहे हैं एंड समय देना चाहते हैं Joe Tessitore को कि भाई आराम से रिलैक्स हो जाए, फैमिलियर हो जाए डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ एंड उसके बाद आराम से करें। तो भाई इन्होंने क्या बोला इस चीज़ के ऊपर मैं बता देता हूँ। मंडे नाइट रॉ के बाद डब्ल्यू डब्ल्यू ने एक वीडियो रिलीज करी है Joe Tessitore की एंड कहते हैं कि मुझे बहुत मजा आया काम करके, फर्स्ट डे था मेरा as a W W commentator, बचपन से मैं फैन हूँ इस स्पोर्ट का, तो मेरे लिए ये चीज़ काफ़ी एक्साइटिंग है। कहते हैं कि मुझे मालूम है कि मैं शायद इतना ग्रेट नहीं था, इतना अच्छा मैंने नहीं करा, लेकिन हाँ मैं कोशिश करूँगा कि समय के साथ मैं सेटल हूँ एंड अच्छा करूँ। तो ये इस चीज़ को एक्नॉलेज करते हैं कि शायद इन्होंने अपने फुल पोटेंशियल पे कमेंट्री नहीं करी एंड होता है भाई because ये अचानक सीधा शिफ्ट मार रहे हैं बिल्कुल, बिल्कुल एक अलग ही स्पोर्ट में, इसलिए माइकल कोल को असाइन करा है डब्ल्यू डब्ल्यू ने कि आप इनके साथ काम करो। माइकल कोल अपने एक्सपीरियंस को आपके साथ शेयर करेंगे। इवन कुछ लोग कम ये भी कर रहे थे भाई कंप्लेन कि भाई इसे मूव्स नहीं पता है, मूव्स के नेम नहीं मालूम है कि कौन सा ये मूव है कौन सा नहीं। तो ये भी होता है भाई। अब देखो अगर आपको वैसे मूव्स मालूम होंगे क्योंकि आप देख रहे हो रेसलिंग बहुत टाइम से, तो आपको मूव्स मालूम होंगे कि ये बिग बूट है, ये क्लोज लाइन है, सब कुछ मालूम होगा। लेकिन अगर आपको सीधा बिठा दिया जाए कॉमेंट्री करने के लिए, आपको मिलियंस में लोग देखेंगे टेलीविजन पे, तो आप भी हर एक मूव नहीं रिमेंबर कर पाओगे। तो वो समझने लायक बात है, समय के साथ इंप्रूव करेंगे जरूर। फिलहाल एक्नॉलेज करते हैं इस चीज़ को कि हाँ मैं बेस्ट नहीं था, मैं कोशिश करूंगा बेस्ट होने की आगे जाके, ऐसा कहना है Joe Tessitore का। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में। Bray Wyatt की बात करेंगे भाई। Bray Wyatt को Hall Of Fame के अंदर इंडक्ट होते हुए देखना चाहती हैं जो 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 ऑफरमैन, आप जानते हो इनको। अगले साल चाहती हैं कि Bray Wyatt इंडक्ट हो जाए। बेसिकली इंटरव्यू में थी, लाइव सेशन में थी, पता नहीं कहाँ पे थी, इनसे एक फैन कहता है कि क्या आप नहीं चाहती कि Bray Wyatt को Hall Of Fame में इंडक्ट करा जाए अगले साल? तो कहती है बिल्कुल मैं चाहती हूँ, होपफुली वो लोग करेंगे भी, because absolutely Bray Wyatt इस चीज़ को डिजर्व करते हैं, अगले साल उनको इंडक्ट करना चाहिए, बहुत ज़्यादा लेट नहीं करना चाहिए। मैं अग्री करूंगा इस चीज़ से भाई। वाइट की डेथ हो गई अनफॉर्चुनेटली, क्या कर सकता है इसमें हम, लेकिन Bray Wyatt को अभी इस साल तो इंडक्ट नहीं करा गया, मतलब अभी 2024 में, 2025 में जरूर से करना चाहिए Bray Wyatt को। एंड अगर वाइट को इंडक्ट किया जा रहा है भाई तो then I think white वो होने चाहिए, वो जो मेन होता है ना एक कैरेक्टर, वो वाइट होने चाहिए। जैसे इस साल पॉल हेमन थे, उसके पहले भी हमें कई सारे ट्रेंड्स देखने को मिले, तो अब ऐसे में होने चाहिए इस साल, मतलब अगले साल Bray Wyatt, ऐसा मैं कहना चाहूँगा। बाकी जो जो ऑफरमैन चाहती हैं कि Bray Wyatt को इंडक्ट कर लिया जाए, आप चाहते हो अपनी कमेंट करके बताना। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगेन हम लोग CM Punk के बारे में, लेकिन इस बार हम लोग बात करेंगे CM Punk and Gunther के बारे में। मैं आपको सुबह में बता रहा था भाई कि PWN की अपडेट है कि CM Punk and Gunther ये वाला मैच डिस्कस किया गया है सर्वाइवर सीरीज के लिए, एंड अभी इसको लेकर कंफर्मेशन PWInsider की तरफ से भी निकल के सामने आ चुकी है। PWInsider का भी सेम कहना है, इनका भी कहना है कि हाँ भाई पंक एंड गुंथर का ही मैच वर्ल्ड टाइटल के लिए सर्वाइवर सीरीज के लिए प्लान्ड है, एंड WWE एक ब्लॉकबस्टर मैच चाहती है सर्वाइवर सीरीज के लिए, तो इसीलिए ये वाला मैच होगा। पंक Bash In Berlin के बाद चैलेंज करते हुए देखते हैं गुंथर को। आज मंडे नाइट रॉ में भी सेम वो कह रहे थे, लेकिन आज आ जाते हैं भाई ड्रू मैकेंटायर उनके सामने फिर से, एंड बैड ब्लड के लिए मैच को सेट करते हैं। मतलब अभी मैच कंफर्म नहीं हुआ लेकिन होगा, हमें मालूम है। तो ऐसे में CM Punk Gunther का मैच आपको बैड ब्लड के बाद वाले PLE में नहीं देखने को मिलेगा, उसके बाद वाले PLE में देखने को मिलेगा। तो क्राउन जूल में क्या होगा वो देखना है थोड़ा, लेकिन अभी के according Punk and Gunther according to PWInsider confirm है सर्वाइवर सीरीज के लिए एक मैसिव मैच होगा बाय the way. आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Charlotte Flair को लेके। तो भाई Charlotte Flair के रिटर्न को लेके एक मैसिव अपडेट है, क्या हो सकता है इनके रिटर्न के बाद। बाय the way अगर आप भूल गए तो मैं आपको याद दिला दूं, नवंबर में Charlotte Flair एक्सपेक्टेड है कि वापस आएंगे, ऐसा कहना है वाइपर रिपोर्ट्स का। अभी वापस आएंगे तो इनके लिए क्या प्लान्स हो सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये रिपोर्ट निकल के सामने आई है अगेन वाइपर रिपोर्ट्स की तरफ से। Charlotte Flair is expected to rejoin the SmackDown brand Flair is considered likely to challenge Nia Jax down the road with possibilities looming that it could lead to Flair versus Tiffany Stratton at an upcoming PLE. It appears Bayley will get a rematch with Nia Jax first of all though. कहना है वाइपर रिपोर्ट्स का कि Charlotte Flair जब वापस आएंगी तो वापस आने के बाद वो स्मैकडाउन ब्रांड को ज्वाइन करेंगी एंड ज्वाइन करने के बाद ऐसी पॉसिबिलिटीज बताई जा रही है कि वो पहले तो जाएंगी नाया जैक्स के अगेंस्ट एंड उसके बाद यही चीज लीड करेगी शार्लेट वर्सेस टिफनी स्ट्रैटन की तरफ। एंड ये भी बताया जा रहा है साथ में कि बेली नाया जैक्स को एक रीमैच में चैलेंज भी करने वाली है। तो मेन यहाँ पे बात है शार्लेट एंड टिफनी स्ट्रैटन की। शायद इनका मैच I think WrestleMania में भी हो सकता है, लेकिन अगर नवंबर में वापस आ रही है शार्लेट तो मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि शायद नाया जैक्स के साथ इनकी फ्यूड जनवरी तक चल सकती है एंड उसके बाद में भी वो इन्वॉल्व होंगी टिफनी के साथ में, तो फ्यूड में भी रसलमेनिया तक जाएगी। तो मे बी मुझे ऐसा लग रहा है भाई, बाकी रिपोर्ट है वाइपर रिपोर्ट की, तो मुझे लगा आपको बताते हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, हम लोग बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि Solo Sikoa and Cody Rhodes को लेकर। इनका मैच कंफर्म ही है, अभी हमें स्मैकडाउन में दोनों आमने सामने देखने को मिलेंगे। उसके बाद ये मैच इनका अनाउंस हो जाएगा मोस्ट लाइकली स्मैकडाउन के लिए, जो कि अपना सीजन प्रीमियर होगा, नहीं तो बैड ब्लड के लिए होगा, बाकी स्मैकडाउन के लिए होगा मोस्ट लाइकली। इसको लेके अपडेट है भाई, शायद एक TWIST हो सकता है। हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इस बार रोमन वापस से कॉस्ट करेंगे सोलो को, लेकिन शायद ऐसा ना हो। वाइपर रिपोर्ट्स की ही अपडेट आप देख सकते हो। As expected Cody Rhodes will next defend the undisputed WWE championship, sorry भाई, against Solo Sikoa, likely to be announced this Friday night on SmackDown. Whilst many are already speculating a possible appearance for Roman Reigns to get revenge over the recent attack from the new Bloodline, this could, I repeat, could be one of a few potential spots for Jimmy Uso to finally make his return to try to get and get revenge for what Solo Sikoa and Tama Tonga did to him. कहना है कि लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं रोमन रेंस का रिटर्न फिर से, कि रोमन आएंगे एंड अटैक करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं भी हो सकता है। मे बी कुड यहाँ पे कहा जा रहा है तो हंड्रेड परसेंट कंफर्म नहीं है, कुड यूज करा जा रहा है, तो मे बी हो सकता है, कुड भी ऐसा पॉसिबल है कि जिमी उसो फाइनली वापस आएंगे एंड कॉस्ट करेंगे, रिवेंज लेंगे Solo Sikoa एंड टामा टोंगा से। मुझे भी ऐसा लगता है बिकॉज काफी करीब हम लोग पहुंच चुके हैं, लेकिन देन फिर रोमन कब आएंगे वो देखना होगा। क्या लगता है आपको, क्या नहीं, कमेंट करके बताना। फिलहाल भाई ये कुछ अपडेट्स है इस वीडियो के लिए। आई होप आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो, मिले तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसे ही डब्ल्यू डब्ल्यू की news, rumour updates time to time जानने को मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफी इंटरेस्टिंग वीडियो में।